हुआ हैा हुआ है क्रोइट करते है कि लोग्समें नमबर थार्ड की इस टेट वैज़र एज हओ फॉल्रइग इस फाइन इस यहां पे हमें है करने कि कौन सा सेट फाइनाइट है और कौन सब्सक्राइ। तो सबसे पहला सैट यह है कि तो तर्फ ऐस्ञड़ एंविच्छा पेर्लट्छ फैर टू एक ट्स एक्से सिस अब एक बाद होता है यह एक्सेट के पैरलल लाहिन तो बहुत सारी हो सकती है इनफा फालिफाबेट मेर जो होता है तो यह ऐक सट्ट है टो कि यह जो फालिटीपल जो लॉटनेटर जो नंबर है और तो फाइव के मृंटाइब संक्ष एंवाद की जा रिये तो बहुत सारे नंबर हों में यह एक इंफाइनाइट सैटे क्रेंट है प्लक्त नमगर वे इलिमेंट से वह इंफाइनाइट है बात करते हैं फूरब वी दस्ट ऑफ एनिमल लिविंग आउंग अर्थ अब यह जो सैट है यह एक पाइनाइट सेट है अब आपके दिमाग में आ बहुत है तो सही अर्थ में बहुत सारे अनिमल्स है बट वह काउंटेवल है ऐसा तो लिए कि उनकी काउंटिंग नहीं की रहा सकें तो इसलिए जो सेट होगा है ये चीशन कॉंडेवल्स क्या बात करता है फिफफ्फ पार्ट है थे सैट औफ सर्क सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसलिए यह जो सेट है यह इन्फाइनाइट सेट है ठीक है तो नेक्स्ट आप बात करते हैं आप क्योशन नमर 4 की क्योशन नमर 4 क्या रहा है इन दफॉल्लिंग स्टेट वैलर एज इस इकोई टूबी और नॉट तो हमें यहां पे इन इच प्योशन हमें यहां पे दो सेट खेंगें यह और B वेखना है कि कॉमद से सैट जो यहां पर यह है जो सेट से सैं में क्यानीख सेट तो यहां पर शा यहां पर है याही ऐस पस़ा इनका जो और है वो अगर उल्टा कढ़ जाए एलिमेंट्स को कैसे बी उल्टा सीधा लग दिया जाए बट वर एलिमेंट्स और होने चाहिए तो एकुल सेट। तो इकोल सेट की आपको definition में मैंने यह चीज बता ली दी थी बात करते हैं सेकंड पार्ट की सेकंड पार्ट में देखिए element 4 तो यह रहा element 4 यहां है 8 यहां पर भी 8 है यहां पर 12 यहां पर 16 यहां पर 12 है और यहां पर 18 है यह elements अलग अलग है इसलिए A और B दुनों equal set नहीं है बात करते हैं थार्ड पार्ट की यहां पर 2,4,6,8,10 तो यह जो set A है इसमें केवल even numbers किये गया है और even numbers कहां तक है 10 तक बात करते है set B की set B set builder form में लिखा गया है तो इसमें element है x such that property लिए यह x is positive even integer and x is less than equal to 10 तो देखिए positive even integer का मतलब क्या हुआ 2 से start होगा और x कहां तक जाना है less than equal to 10 तक यानि less than equal to 10 का मतलब 10 और 10 से छोटे positive even integer यानि कि क्या हो जाएगा 2,4,6,8,10 तो यह वाला set और यह वाला set दोनों same exactly same है set इसलिए यह दोनों equal set है बात करते है fourth part की fourth part में यह है a is equal to x such that x is a multiple of 10 अब देखिए पहला वाला जो set है इसमें elements क्या हूंगे x is a multiple of 10 multiple of 10 का मतलब 10 20 30 40 ठीक है multiple of 10 बट यहां पर देखिए यहां आ रहा है 15 25 15 25 multiple नहीं है 10 के इसलिए यह और भी दोनों equal set नहीं है एक दूसरे के तो यह होगा हमारा question number third question number four next lecture में बात करते हैं question number five and question number six की तो इस्टुएंस अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और अपने फ्रेंड्स के साथ जाज़ जाज़ शेयर कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करने के लिए नीचे ला झाल के लाज़ आपको लाज़ प्रेंड्स के साथ जाज़ शेग।